नारद जयंती की हार्दिक शुभकामनाएँ। भगवान विष्णु की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी शुभकामना है, यही हमारी मंगल कामना है। नारद जी को देवताओं का ऋषि माना जाता है। वह सदैव लोक कल्याण के प्रचार और प्रसार को अविरल गति से प्रवाहित करने वाले ऋषि हैं। शास्त्रों के अनुसार सृष्टि में एक लोक से दूसरे लोक में विचरण करते हुए नारद मुनि सभी के कष्टों को प्रभु के समक्ष रख, रखते हैं। देवर्षि नारद देव और दैत्यो सभी के पूजनीय हैं। नारद मुनि का वाद्य वीणा है। इस वीणा से वह सदैव नारायण का गुणगान करते हैं। नारद जी अनेक कलाओं और विद्याओं में निपुण हैं और त्रिकालदर्शी कहे जाते हैं। उन्हें शास्त्रों का रचयिता, आचार्य और वेदों का ज्ञाता माना गया है। उन्हें कठिन तपस्या से ब्रह्मर्षि, महर्षि का व्यास, उन्हें कठिन तपस्या से ब्रह्मर्षि पद प्राप्त हुआ था। नारद जी को महर्षि व्यास, महर्षि वाल्मीकि और महाज्ञानी सुखदेव का गुरु माना जाता है। संसार के कल्याण के लिए नारद मुनि के कई कामों का उल्लेख शास्त्रों में मिलता है। श्री लक्ष्मी जी का विवाह विष्णु जी के साथ होना, भगवान शिव का विवाह देवी पार्वती से संपन्न कराना, महादेव द्वारा जालंधर दैत्य का विनाश करवाना, वाल्मीकि को रामायण की रचना की प्रेरणा देना, व्यास जी से भागवत की रचना करवाना आदि कार्य उन्हीं के द्वारा संपन्न कराए गए। देवर्षि नारद भगवान विष्णु के परम भक्त हैं। श्री हरि को भी नारायण, नारद अत्यंत प्रिय हैं। नारद अपने आराध्य विष्णु के भक्तों की मदद भी करते हैं। मान्यता है कि नारद ने ही प्रहलाद, अम्बरीश और ध्रुव जैसे भक्तों को उपदेश देकर भक्ति मार्ग में प्रवृत्त किया। यह भी माना जाता है कि राजा प्रजापति दक्ष ने नारद जी को श्राप दिया था कि वह दो क्षण से ज़्यादा कहीं नहीं रुक पाएँगे। यही वजह है कि नारद अक्सर यात्रा करते रहते थे। ब्रह्मा के पुत्र होने से पहले नारद मुनि एक गंधर्व थे। पौराणिक कथाओं के अनुसार अपने पूर्व जन्म में नारद उपप्रभन नाम के गंधर्व थे। उन्हें अपने रूप पर बहुत ही घमंड था। एक बार स्वर्ग में अप्सराएँ और गंधर्व गीत और नृत्य से ब्रह्मा जी की उपासना कर रहे थे। तब उपभर्ण स्त्रियों के साथ वहाँ आए। वहाँ उनके व्यवहार से उपासना कार्य में बाधा पड़ी। यह देखकर ब्रह्मा जी अत्यंत क्रोधित हुए और उस गंधर्व को श्राप दे दिया कि वह मनुष्य योनि में जन्म लेगा। बाद में उस गंधर्व का जन्म एक दासी के पुत्र के रूप में हुआ। माता और पुत्र दोनों सच्चे मन से साधु संतों की सेवा करते। पाँच वर्ष की आयु में उनकी माता की मृत्यु हो गई। माता की मृत्यु के बाद नारद ने अपना समस्त जीवन ईश्वर की भक्ति में लगाने का संकल्प लिया।
कहते हैं कि एक दिन वह एक वृक्ष के नीचे ध्यान में बैठे थे, तभी अचानक उन्हें भगवान की झलक दिखाई पड़ी। इस घटना के बाद उनके मन में ईश्वर को जानने और उनके दर्शन करने की इच्छा प्रबल हो गई। तभी अचानक आकाशवाणी हुई कि इस जन्म में उन्हें भगवान के दर्शन नहीं होंगे, बल्कि अगले जन्म में वह एक पार्षद के रूप में उन्हें पुनः प्राप्त कर सकेंगे। समय आने पर बालक नारद ब्रह्मा जी के मानस पुत्र के रूप में अवतीर्ण हुए। देवर्षि नारद के सभी उपदेशों का निचोड़ है सर्वदा सर्वभावेन निश्चिंत भगवान भजनीय, अर्थात सर्वदा सर्वभाव से निश्चिंत होकर केवल भगवान का ही भजन करना चाहिए। तो बोलिए जय जय सिया राम, जय सिया राम।